तो finally Samsung A52 4G के लिए जो OneUI 5.1 का अपडेट है वो इंडिया में सैमसंग ने रोल आउट कर दिया है 2 मार्च 2023 को। तो आज के इस वीडियो के अंदर इस अपडेट का फुल रिव्यू दूंगा दोस्तों, जानेंगे कि क्या कुछ नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 130 लाइक, 130 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला चेंज है कि अपडेट होते समय यहाँ पर जो ऑप्टिमाइजिंग ऐप्स का जो इंटरफेस है उसको सैमसंग ने कम्प्लीटली रीडिज़ाइन कर दिया है। अब आपको कुछ इस तरह से जो ऑप्टिमाइजिंग ऐप्स का जो हमें इंटरफेस देखने को मिलता है वो देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो पहला चेंज ये किया गया है। इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर अपडेट के बाद जो लास्ट अपडेट शो करता है सेटिंग्स में, तो यहाँ पर चले जाते हैं हम लोग सेटिंग्स में, सॉफ्टवेयर अपडेट, लास्ट अपडेट। तो इसके भी इंटरफेस को सैमसंग ने कम्प्लीटली रीडिज़ाइन कर दिया है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये है हमारा दूसरा चेंज। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे फीचर्स ऐड किए गए हैं, तो फीचर्स के बारे में अब बात करते हैं। तो OneUI 5.1 के बाद सैमसंग ने लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन में एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है क्लॉक में। तो यहाँ पर चलते हैं क्लॉक में, यहाँ पर नो क्लॉक का एक ऑप्शन देखने को मिला है दोस्तों। तो यहाँ पर आप नो क्लॉक भी सेट कर सकते हैं। कुछ इस तरह से सेट करने के बाद देखने को मिलेगा दोस्तों। इसके अलावा काफ़ी सारे नए विजिट्स ऐड किए गए हैं। तो सबसे पहले जाना है आपको विजिट्स में, यहाँ पर बैटरी विजिट्स ऐड किए गए हैं लिस्ट और सर्कल में। तो यहाँ पर सबसे पहले सर्कल को ऐड करते हैं। तो यहाँ पर आप इसके साइज को भी एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर 8 डिवाइसेस आप कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। आपको कौन-कौन से डिवाइसेस यहाँ पर चाहिए वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप रीऑर्डर कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर डिवाइस का battery percentage, Galaxy Buds, Galaxy watch का बैटरी परसेंटेज शो करेगा दोस्तों। तो कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा लिस्ट में भी हमें एक बैटरी विजिट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यह है लिस्ट में दोस्तों। यहाँ पर अभी मैंने कोई भी बड्स वॉच कनेक्ट नहीं किया हुआ है तो इसलिए शो नहीं कर रहा है। और जब आप कनेक्ट कीजिएगा बड्स वॉच को तो यहाँ पर जो है वो शो करेगा बैटरी परसेंटेज बड्स और वॉच का। इसके अलावा यहाँ पर और भी विजिट्स ऐड किए गए हैं। ईस्टर एग का एक नया विजिट ऐड किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। कुछ इस तरह से हमें एक नया विजिट देखने को मिला है।
इसके अलावा यहाँ पर और भी विजिट्स ऐड किए गए हैं, जैसे कॉन्टैक्ट्स का नया विजिट ऐड किया गया है, डायरेक्ट डायल और एक और नया विजिट ऐड किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। साथ ही बिक्सबी विजन का एक नया विजिट ऐड किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, आप इसे चेंज भी कर सकते हैं। आपको जाना है सेटिंग्स में, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले तो यहाँ पर सिलेक्ट रहेगा, इसे अनसिलेक्ट करना है और जो ऑप्शंस आपको सिलेक्ट करने हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो ये भी एक नया फीचर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पर डायनेमिक वेदर का हमें एक नया विजिट देखने को मिल गया है दोस्तों। तो इसके लिए भी हमें चलना है विजिट्स में, यहाँ पर वेदर में, यहाँ पर एक डायनेमिक वेदर देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जैसा वेदर कंडीशन होगा उस तरह से यहाँ पर शो करेगा। तो मान लीजिए यहाँ पर क्लाउडी है, सनी है, तो उस तरह से यहाँ पर वेदर कंडीशन के हिसाब से जो विजिट है वो शो करेगा। इसके अलावा यहाँ पर हल्का सा वेदर एप्लीकेशन में भी चेंज किया गया है। इसके अलावा बात करें तो सेटिंग्स में भी काफ़ी सारे फीचर्स और चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो हमें सजेशंस देखने को मिल जाता है जो सेटिंग्स का है, तो ये एक नया फीचर है। इसके बाद यहाँ पर मोड्स एंड रूटीन्स में यहाँ पर एक नया मोड ऐड किया गया है थिएटर का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक नया ऑप्शन है। इसके अलावा रूटीन्स में आप जाते हैं, यहाँ पर प्लस पे क्लिक करते हैं, दिन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर ऑल एक्शंस पे क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर चार नए एक्शंस ऐड किए गए हैं। सबसे पहला है क्विक शेयर का। इसके अलावा यहाँ पर हमें फॉन्ट्स स्टाइल का भी एक नया ऑप्शन देखने को मिलता है, टच सेंसिटिविटी का एक नया ऑप्शन देखने को मिलता है और आप रिंगटोन को भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ नए एक्शंस ऐड किए गए हैं सैमसंग की तरफ से one U I five point one update के बाद। आप अलग-अलग मोड्स के लिए अलग-अलग वॉलपेपर सेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर स्लीप मोड पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर वॉलपेपर का एक नया ऑप्शन दे दिया गया है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप वॉलपेपर सेट कर सकते हैं लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन के लिए अलग-अलग। जैसे यहाँ पर मैंने ऑन किया हुआ है स्लीप मोड को, यहाँ पर देख सकते हैं जो वॉलपेपर मैंने सेट किया है स्लीप मोड के लिए वो यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। अगर मैं स्लीप मोड को यहाँ पर ऑफ करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं जो डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर है वो यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉक स्क्रीन में भी जो डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर है वो अप्लाई हो चुका है जो पहले था। इसके अलावा नोटिफिकेशंस में एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशंस में यहाँ पर शो कंटेंट्स में यहाँ पर आपको एक नया सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिला है, तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप जिन एप्लीकेशंस का नोटिफिकेशन रखना चाहते हैं लॉक स्क्रीन में वो आप यहाँ पर रख सकते हैं और जिन एप्लीकेशंस का नहीं चाहते हैं आप उन्हें हाइड कर सकते हैं। इसके अलावा एडवांस फीचर्स में यहाँ पर स्क्रीनशॉट एंड स्क्रीन रिकॉर्डर में एक नया ऑप्शन देखने को मिला है, सेव स्क्रीनशॉट इन। तो यहाँ पर आप फोल्डर को चेंज कर सकते हैं जो स्क्रीनशॉट का फोल्डर है और स्क्रीन रिकॉर्डर का। इसके अलावा सेव ओरिजिनल स्क्रीनशॉट, तो यहाँ पर जो ओरिजिनल स्क्रीनशॉट है वो सेव होगा दोस्तों। तो ये भी एक नया फीचर जो है वो ऐड किया गया है। इसके अलावा कोई भी एप्लीकेशन को आप पॉपअप व्यू में ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप कुछ इस तरह से स्वाइप कीजिएगा तो ये जो है वो मिनिमाइज हो जाएगा पॉपअप व्यू में जो एप्लीकेशन ओपन है। और कुछ इस तरह से अगर आप स्वाइप कीजिएगा तो यहाँ पर ये जो है वो फुल स्क्रीन में ओपन हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर ये भी एक इम्प्रूवमेंट किया गया है। इसके अलावा अगर आप स्प्लिट स्क्रीन में ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक नया ऑप्शन दे दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मोस्ट यूज्ड ऐप। तो यहाँ पर जिन भी एप्लीकेशंस को आप ज़्यादा यूज करते हैं स्प्लिट स्क्रीन व्यू में वो यहाँ पर शो करेंगे दोस्तों। इसके अलावा नोटिफिकेशन पैनल में एक नया टॉगल ऐड किया गया है, टेक स्क्रीनशॉट। तो यहाँ पर इसे ऐड करते हैं, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीनशॉट जो है वो कैप्चर हो गया दोस्तों। यहाँ पर हमें एक टी का आइकन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ये एक नया फीचर ऐड किया गया है जो कि OneUI 5.0 में नहीं था A52 में। तो यहाँ पर आप टेक्स्ट को भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। साथ ही आप कैमरा में भी जो है वो इमेज से टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक टी का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट का ऑप्शन जो है वो इनेबल हो जाएगा। यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये कॉपी हो चुका है। तो यहाँ पर बात करें गैलरी के नए फीचर्स की, तो यहाँ पर किसी भी पिक्चर के डिटेल को आप चेक कीजिएगा तो यहाँ पर ये पिक्चर कब क्लिक की गई है, किस डिवाइस से क्लिक की गई है, यहाँ पर किस फोल्डर में है, सब कुछ यहाँ पर डिटेल शो करेगा दोस्तों। यहाँ पर लोकेशन अगर इनेबल होगा तो लोकेशन भी शो करेगा। यहाँ पर एडिट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर डेट और टाइम और लोकेशन को भी आप एडिट कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ इस तरह से। इसके अलावा कुछ और भी फीचर्स जो हैं वो ऐड किए गए हैं। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में और गैलरी लैब्स को इनेबल करना है। तो यहाँ पर अबाउट गैलरी और यहाँ पर 6 से 7 बार आपको क्लिक करना है और गैलरी लैब जो है वो इनेबल हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर support save as PDF, support print multiple pictures. तो यहाँ पर अगर आप कोई इमेज को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सेव एज पीडीएफ का ऑप्शन दे दिया गया है। तो यहाँ पर जो है वो पीडीएफ में सेव हो चुका है दोस्तों। तो बस आपको यहाँ पिक्चर्स को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक करना है और सेव एज पीडीएफ पे क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं पीडीएफ में ये सेव हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से। तो आप इमेज से पीडीएफ को क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें सेकंड ऑप्शन की तो अगला है सपोर्ट प्रिंट मल्टीपल पिक्चर्स। तो यहाँ पर आप मल्टीपल पिक्चर्स को प्रिंट कर सकते हो। इसके लिए यहाँ पर आपको मल्टीपल पिक्चर्स को यहाँ पर सिलेक्ट करना है और प्रिंट पे क्लिक करना है। यहाँ से भी आप पीडीएफ क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है तो ये पीडीएफ में सेव हो जाएगा और यहाँ से आप जो है वो प्रिंटर सिलेक्ट करके प्रिंट कर सकते हो। इसके अलावा गैलरी में भी एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट का एक ऑप्शन दे दिया गया है। तो यहाँ पर आपको बस टी पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको टी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और जो टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगी। और यहाँ पर क्लिक कीजिए और सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर कॉपी पे क्लिक कीजिए और ये सेव हो जाएगा दोस्तों जो टेक्स्ट है। तो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट का भी ऑप्शन दे दिया गया है। इसके अलावा फ़ोन ऐप में भी कुछ फीचर्स जो है वो ऐड किए गए हैं। तो इसके लिए आपको सेटिंग्स पर जाना है, बिक्सबी टेक्स्ट कॉल, तो यहाँ पर आपको इसे ऑन कर देना है। यहाँ पर आपको इंग्लिश लैंग्वेज का भी सपोर्ट दे दिया गया है। पहले कोरियन लैंग्वेज ही सिर्फ था, लेकिन अब one U I five point one के बाद जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज का भी सपोर्ट दे दिया गया है। इसके अलावा रिकॉर्ड कॉल्स में यहाँ पर डिलीट ओल्ड रिकॉर्डिंग्स का एक नया ऑप्शन दे दिया गया है, तो आप जो है वो ओल्ड रिकॉर्डिंग्स को डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा कॉल बैकग्राउंड में यहाँ पर बैकग्राउंड में आपको चले जाना है। यहाँ पर आप डार्क मोड का एक नया ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ पर अगर डार्क मोड जो है वो इनेबल है तो यहाँ पर फ़ोन सेटिंग से भी आप मैच कर सकते हैं। यहाँ पर आप कॉल बैकग्राउंड में जो है वो डार्क मोड ऑन भी कर सकते हैं। कुछ इस तरह से जो है वो डार्क मोड ऑन हो चुका है और आप चाहें तो ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये कुछ फीचर्स ऐड किए गए हैं सैमसंग की तरफ से फ़ोन एप्लीकेशन में one U I five point one update के बाद। इसके अलावा यहाँ पर कुछ फीचर्स जो है वो मिसिंग भी हैं, जैसे कि कैमरा में कलर टोन आप चेंज नहीं कर सकते हैं सेल्फी लेते समय, तो यहाँ पर ये फीचर मिसिंग है। इसके अलावा अगर बात करें तो सॉफ्टवेयर अपडेट जब आप चेक करते हैं तो यहाँ पर अब आपको वन you I version भी शो करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं one U I version 5.1, तो ये भी एक नया चेंज किया गया है। इसके अलावा कुछ और फीचर्स मिसिंग है, जैसे यहाँ पर मल्टी कंट्रोल्स का जो ऑप्शन है वो भी मिसिंग है दोस्तों। यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट के बैकग्राउंड को आप रिमूव कर सकते हैं, हैं एक क्लिक में, तो वो भी फीचर मिसिंग है दोस्तों। तो कुछ फीचर्स जो है वो मिसिंग हैं, बाकी आप अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर एनिमेशंस को भी इम्प्रूव किया गया है। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।